जाहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्वागत करता हूँ आपके अपने भाय के यूटूब चैनल पेडिक्सन राजा में दोस्तों अभी हम बात करेंगे CSA T20 चैलेंज का जो आज दूसरा मुकावला खिला जाएगा Dolphin vs Western Provenance के बीच में इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे परकेंगे फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूँ अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना Demo टीम होगा Final Team में जो भी बदला होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा Telegram चैनल पे मिलने वाला है Telegram चैनल से जुरने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा आप इसी वीडियो के चले जाईएगा कमेंट सेक्षन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा Telegram चैनल का लिंक उसके ओपर क्लिक करके आप सभी को वहाँ पे जोईन कर लेना है अब दोस्तों यहाँ पर बात करूँ वीनिंग परसेंटेज को लेकर तो डॉल्फिन की टिम के लिए अपको दिखेंगे तकरीवन 75% के आसपास बात करूँ वेस्टर्न प्रोविनेंस को लेके तो इसके वीनिंग चांस है यहाँ पर आपको महस 30% के आसपास देखने को मिल जाएगा आएए देखते हैं फिलाल दुनर टिम प्वेंट स्टेबल में कहाँ पर विराजमन है और दुनर टिम ने इस मैच के लिए अपनी काउंसी एसक्वाइड एनौन्स की है तो यहाँ पर पहले दुस्तों देखते हैं दुनर टिम के स्क्वाइड के रह सकते हैं इस मैच में तो आपको दिखेगा डॉल्फिन के तरब से ओ बाट में दिखेंगे यह बहुत उसके लाबा डिठालो दिख सकते हैं डुपलाविन उसके लाबा सेरे लेलवी अगर खेल टॉनी डी जॉर्जी भी टॉप और्डर के वल्लेवाज हैं यह स्कॉइड में मिंसन हैं लेकिन यह भी नहीं खेल रहें जो खेलेंगों उसमें अब्दुल्ला है उसके लाबा नरेंद्र वर्गर जे दाउद फिर आपको दिखेंगे मारुकी मपोंग वाना खेल सकते हैं पैटर्सन कायल सेमन सकते हैं डी स्मीट और कैले वैडिन बात करूँ प्लेस्ट वाच बैटिंग में पहला नमाएगा यहां से ग्रैंट रोलेप्षन का लास्ट के दस मैच तीन सो तीस रन चाटिस का बैटिंग एबरेज 134 का श्ट्राइग रेट खाया जवंडो लास्ट बात करूँ इठन बोस दिखेंगे आपको 10 मैच में 17 विकेट लिए हुएं 5-1-4-1 का एकोनोमी 12 का श्ट्राइग रेट है बाटमन ने लास्ट के 10 मैच में 16 विकेट लिए हुए 6-2-4-3 का एकोनोमी और 19 का श्ट्राइग रेट है दोस्तों श्ट्राइग रेट का मतलब यह होता है कि इतने बॉल में जाके नॉर्माली उनको विकेट मिलता है दोनों टीम के लास्ट बैटल को लेके बात कर ले 23 परवड़ी 2022 को दोनों टीम आमने समने आई थी जहां पर पहले बल्लेबाजी करते हुए डॉल्फिन ने बोड़ पे लगाया थे 148 रन जहां पर की लेबाजी में डेनियल एसमी 17 के टाने डीजोर जी एक डेनियल विलास नो उसके लाबा जो खेलेंगे उसमें लिंडे होंगे जीडो उसके लाबा यहां पर मपोंगवाना चार बी हंडिक से दौध यहां पर एक रन किये हुए थे गिंदबाजी में जो काम्याब रहे थे उसमें थे ब्राइस पैरसंस चार अबर बैस रन दो विकेट फिलुकवाय को खेलेंगे नहीं मंगरू यहां पर अदर टीम से खेल देंगे बाटमें दो वर सोलर रन दो विकेट सुब्रियन चार अब देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा डॉल्फिन की टीम है नमब के एंजी के साथ खेल के आ रही है जहां पेटेंट के बज़े से मैच एवंडेड हो गई थी और यह मैच हम लोग का तक्रीवन वन साइडेड जा रहा था रिजन दोस्तों हमारे कैप्टेन दो डिफरेंशल थे कौन जेजे एसमर्स उन्होंने दो विकेट लेके अपना काम अब इससे पहले वाले मैच को लेकर अगर हम बात करेंगे तो डॉल्फिन का जो इससे पहले मुकाबला हुआ था वह था लाइन्स के साथ जो की डॉल्फिन वन साइडेड मैच को निकाल ली थी यहां गेंदवाजी में देखिएगा इथन वस चार में 34 सुब्रियन तीन ओ अब दोस्तों बात कर लेकर तो अपना लास्ट मैच खेल के आरें नौर्ट वेस्ट के साथ यहां पर देखिए क्या हुआ था वेस्टेंड प्रोविनेंस पहले बल्ले वाजी करते हुए अट्रावर में खड़ा के ते वन सिक्टी फोरन कपलान 39 डेनियल स्मिस्ट शिक्ति दोस्तों आपको देखने को मिलेगा वन थर्टी डू का बैलेंस विकेट दिखेगा ब्रोकन कलॉट्स रने वाले टेंपिटेचर अलमौस 24.29 को ज्यादा मदद करता है अगर हम बात करेंगे टॉप पिलेट इस वेन्यू वेस्ट ऑन लास्ट वेस्ट को लेकर तो जी रोल अप्सन ने छे मैच खेलें 46 का बैटिंग एबरेज 146 का स्ट्राइग रेट है दिए स्मित चार मैं 36 का बैटिंग एबरेज 124 का स्ट्राइग दसरे परलेट है बात करूब गंदवाजी में यहाँ पर 6 मैच दो मेच ब्सक्राइग पर मैच लेकर यहाँ पर बात कर लेत यहाँ पर 145 का है और average total score यहाँ पे 132 के आजपास का है अब यहाँ पे टॉस वीनर्स आप टू बैट परस्ट 40% केस में और 50% केस में जो टीम पहले बॉलिंग क्या हुआ है वो वीन क्या हुआ है अब सुचों के राजा वाई यह 50% केस क्या होता है लास्त के 5 मैच में इसका मतलब दू सब्सक्राइब करेंगे किगन प्टरशन में लिए का प्लान लिए तीसरा में किसकोपिक करोंगा उसके लिए मैं टौस के इंतिजार करोंगा में यहां पर किसी और को जगह नहीं दिया है बॉलिंग में इतन बोस डुपलावीन बाटमेन और यहां से मैं पी सुबडियों को जगह दिया है अब यह टीम है तभी लेकर जाओंगा जब डॉल्फिन पहले गिंदवाजी करेंगी बात करूँ कैप्टन बीसी को लेकर तो मेरे कैप्टन यहां से होंगे जे जे इसमर्स बीसी होंगे ग्रांट रोलेपसन इस के लबा में बीसी दोस्तो अपने टीम का अज़ए अगर दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ इन्जॉए कीजिए अच्छा खासा विन कीजिए